कालू जी, मैं तो थक गई हूँ भोजन ढूंढ ढूंढ कर। मुझे तो आज सुबह से कुछ भी नहीं मिला खाने को।
जब से चोरियां छोड़ी हैं, हम तो भूखे ही मर रहे हैं।
कालू जी, अब हम चोरी अच्छे से करेंगे और पकड़े भी नहीं जाएंगे। किसी को क्या पता चलेगा कि सब पक्षियों का भोजन कौन चुरा रहा है।
और अब तो सब पक्षी हमें अच्छे और सच्चे कौवे समझते हैं।
तो फिर चलो कालू जी, आप कबूतर के घोंसले की सफाई करो सबसे पहले। कबूतर नदी की दिशा में गया है, मैं जाकर कबूतर को बातों में लगाती हूँ।
ये ठीक है, ऐसे तो हम पकड़े भी नहीं जाएंगे।
कालू जी, कबूतर का भोजन चोरी करके अपने घोंसले में रखने के बाद तुम नदी पर ही आ जाना।
तुम जाओ और कबूतर को बातों में लगाओ और मैं जाता हूँ कबूतर के घोंसले की तरफ।
फिर ऐसे कौवा कबूतर के घोंसले से भोजन चुराने चला जाता है और गोरी कौवी नदी की दिशा में चली जाती है। कबूतर भाई, क्या हो रहा है? भोजन खा आए हो या अभी भूखे ही हो?
गोरी बहन, मुझे तो आज एक मकई का भुट्टा मिल गया था, मैं वो घोंसले में रखकर आया हूँ। अब पानी पीकर जाकर खाऊंगा।
कब से अकेले रह रहे हो? मैं तो कहती हूँ लूसी तो अब लौटकर आने वाली नहीं, दूसरी शादी कर लें आप।
गोरी बहन, मैं तो देख रहा हूँ, परंतु कोई अच्छी सी कबूतर मिल ही नहीं रही।
गोरी कौवी ऐसे कबूतर को बातों में लगाए रखती है और कालू कौवा कबूतर के घोंसले से भोजन चुरा रहा था।
आज तो मजा आ जाएगा, न जाने ये कबूतर ऐसे स्वादिष्ट भोजन कहाँ से ढूंढ लाता है, हमें तो कहीं से ऐसा भुट्टा नहीं मिलता।
फिर वह कौवा कबूतर के घोंसले से मकई का भुट्टा उठाता है और भाग जाता है। ये काम आप अपनी बहन गौरी पर छोड़ दें, मैं देखूंगी अपने कबूतर भैया के लिए कोई सुंदर सी कबूतरी। फिर कालू कौवा भी वहां आ जाता है, जो आते ही गोरी को संकेत देता है। गोरी भी समझ जाती है कि अब उसे यहाँ से जाना चाहिए। अच्छा भी कबूतर जी, अब हम चलते हैं।
परंतु गोरी बहन, आप किसी सुंदर सी कबूतरी की बात कर रही थी।
वो मैं तुम्हें कल बताऊंगी, मुझे कोई जरूरी काम याद आ गया है। ऐसा कहते हुए गोरी और कालू कौवा वहां से चले जाते हैं। मकई का भुट्टा, मुझे तो ये बहुत पसंद है।
अब जल्दी से खा लें, ऐसा ना हो के कबूतर आ जाए।
फिर वो जल्दी जल्दी से वो मकई का भुट्टा खाना शुरू करते हैं।
हाय मैं लुट गया, मेरा मकई का भुट्टा। आज पहली बार मुझे मकई का भुट्टा मिला था और वो भी कोई जालिम चुरा ले गया। अगर मुझे पता होता तो मैं नदी पर ना ही जाता।
ऐसे वो कबूतर तो रो रहा था। कबूतर को आज भूखे ही सोना पड़ता है।
कालू जी, देखा मैंने कैसे कबूतर को बातों में लगाया। मैंने उससे कहा कि मैं तुम्हारी किसी सुंदर सी कबूतरी से शादी करवाती हूँ। वो तो ऐसे खुश हो रहा था जैसे मैं सच में ही जा रही हूँ उस गंदे कबूतर की शादी करवाने।
अब कल किसकी बारी है?
कल छोटी चिड़िया को लूटेंगे, वो भी बहुत सियानी बनती है और बहुत अच्छे अच्छे भोजन खाती है। फिर वो ऐसे बातें करते करते सो जाते हैं। अगले रोज कौवा और कौवी चिड़िया के घर से थोड़ा दूर एक पेड़ पर छुपकर बैठ जाते हैं। अब कालू जी, जैसे ही चिड़िया घर से बाहर निकलेगी मैं चिड़िया पर नजर रखूंगी और तुम अच्छे से सफाई करना चिड़िया के घर की, और हाँ, एक चीज भी ना छोड़ना उसके घर में। मुझे तो ये चिड़िया अच्छी भी नहीं लगती। चिड़िया भी अपने घर से निकलती है। जैसे ही चिड़िया थोड़ा दूर जाती है, कालू गोरी से कहता है,
गोरी, तुम चिड़िया के पीछे जाओ और चिड़िया पर नजर रखो और मैं जाता हूँ चिड़िया के घर।
फिर गोरी कौवी चिड़िया के पीछे पीछे चली जाती है। अरे गोरी बहन, आप यहाँ क्या कर रही हैं? मुझे कोई काम नहीं था, सोचा अपनी चिड़िया बहन से दो चार बातें ही कर लेती हूँ। क्या आपने भोजन की खोज में नहीं जाना था? इस समय तो सब पक्षी भोजन को निकले हुए हैं। तुम्हारा भाई कालू अब बहुत मेहनती हो गया है, हमारे घर तो ढेर सारा भोजन जमा है। अब तो मैं भी कालू के साथ भोजन लेने जाती हूँ। दूसरी तरफ कालू चिड़िया के घर से सारी गंदम की बालियां उठाता है और जल्दी से वहां से चला जाता है। कौवा वो गंदम की बालियां अपने घर रख कर फिर से लौट कर आता है और चिड़िया के फल भी चुरा ले जाता है। उधर गौरी ने चिड़िया को बातों में लगा रखा था। अच्छा गोरी बहन, अब मुझे जाना है, मुझे कुछ चावल ढूंढ कर लाने हैं। आज शाम बुलबुल, कबूतर, तोता और मैं, हम सब मिलकर खिचड़ी बना रहे हैं। आप भी आ जाना अगर खानी हुई तो। ऐसा कहते हुए चिड़िया वहां से चली जाती है। खिचड़ी कैसे बनाओगी चिड़िया? तुम्हारे घर में तो कुछ छोड़ा ही नहीं होगा मेरे कालू जी ने। चिड़िया, आप कहाँ थी? हम सब आपको ढूंढ रहे थे। क्या हुआ तोते भैया, आप क्यों इतने घबराए हुए हो? और कबूतर भैया, आप क्यों रो रहे हो?
चिड़िया बहन, ये रोए ना तो और क्या करे, बहुत मुश्किल से मकई का भुट्टा ढूंढ कर लाया था, किसी चोर ने चुरा लिया इसका मकई का भुट्टा।
और मेरे घर से मीठे मीठे फूल भी चुरा लिए हैं। मैं तो वो मीठे फूल खिचड़ी में डालने के लिए लाई थी।
मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं नहीं छोड़ूंगा उस चोर को। मुझे तो कालू कौवे और गोरी कौवी पर शक है।
कबूतर भैया, ऐसे किसी पर शक नहीं करते। आपने कौन सा देखा है कौवे और कौवी को चोरी करते हुए? अच्छा, अब आप सब शांत हो जाएं। मैं शाम को खिचड़ी बना रही हूँ, हम सब मिलकर शाम को खिचड़ी खाएंगे। मैं तो चावल भी ढूंढ लाई हूँ और फल और बाकी की चीजें मेरे घर पर पड़ी हैं। आप सब चलो मेरे साथ, हम जाकर खिचड़ी बनाना शुरू करते हैं। फिर वो सब चिड़िया के घर की तरफ चले जाते हैं। हाय, मैं लुट गई दोस्तों, मैं तो लुट गई। कितनी मुश्किल से मैं वो फल ढूंढ कर लाई थी। कहाँ गए वो फल? मैं तो यहाँ रख कर गई थी चावल लेने, और गंदम की बालियां भी नहीं हैं।
अब तो उस चोर को पकड़ना ही होगा, ऐसे तो हम सब भूखे ही रहेंगे।
परंतु कैसे पकड़ेंगे हम उस शातिर चोर को?
ये मेरा काम है, परंतु जो भी चोर हुआ हम सब मिलकर उसे जंगल से निकाल देंगे।
दूसरे रोज कबूतर पहाड़ों पर जाता है। वहां से वो काले फूल लेता है जिनका रस पीने से पक्षियों को पोटियां लग जाती हैं। कबूतर वो फूल लेकर अपने घोंसले में जाता है। तोता भी कबूतर के पास आता है।
कबूतर जी, मैं ये आम ले आया हूँ, अब क्या करना है? मैं इस आम पर काले फूलों का रस निचोड़ता हूँ और आप गोरी और कालू से कहो कि मैं और कबूतर पहाड़ों पर जा रहे हैं, शाम को लौटेंगे, फिर देखना मैं कैसे पकड़ता हूँ उन चोरों को।
ऐसे तोता कालू और गोरी की तरफ चला जाता है।
गोरी कौवी और कालू कौवे, मैं और कबूतर तो जा रहे हैं पहाड़ों की तरफ, वहाँ मीठे मीठे अंगूर हैं, अगर जाना है साथ तो चलो।
जाओ जाओ, तुम ही जाओ, वहाँ हमने कभी देखे नहीं अंगूर, और हमारा अब सोने का समय है, हमारी नींद ना खराब करो। तोता वहाँ से चला जाता है।
अब देखना, जो चोर भी इस आम को खाएगा तुरंत उसके पेट में गुड़गुड़ शुरू हो जाएगी और फिर देखना वो कैसे भागता फिरेगा।
मेरे सुंदर कालू जी, चलो तो जरा तोते और कबूतर के घर जाएं। वो तो पहाड़ों पर गए हुए हैं, हो सकता है हमें आज फिर वहां से कुछ खाने को मिल जाए। फिर कालू और गोरी कौवी चोरी करने चले जाते हैं।
मीठा मीठा आम छुपा छुपा कर रखता है ऐसे स्वादिष्ट फल कबूतर।
उसे ये नहीं पता कि ऐसे मीठे मीठे फल तो केवल गोरी ही खा सकती है। कालू जी यहीं बैठकर खा लेते हैं, वो तो शाम को ही लौटेंगे। फिर कौवी और कौवा वो आम जिस पर कबूतर पेट खराब करने वाले फूलों का रस डालकर गया था खा लेते हैं और वहां से चले जाते हैं। शाम भी हो जाती है, कबूतर और तोता भी लौट आते हैं।
खा गया वो चोर, वो आम खा गया कबूतर। अब जल्दी चलो, हम चिड़िया को साथ लेकर सब पक्षियों के पास जाते हैं और देखते हैं कि किस पक्षी का पेट गुड़गुड़ कर रहा है। परंतु सबसे पहले कौवे और कौवी की तरफ ही जाना है, मुझे तो उन्हीं पर शक है।
फिर कबूतर और तोता चिड़िया को साथ लेकर कौवे और कौवी की तरफ जाते हैं। कौवा और कौवी उन्हें नदी पर बैठे मिल जाते हैं। वो सब वहां जाते हैं।
गौरी बहन, क्या बात है, कैसे लेटी हुई हो?
कुछ नहीं चिड़िया, कालू जी मैं शौचालय होकर आती हूँ।
गौरी वहाँ से चली जाती है।
और कालू जी आप कैसे हो? ऐसा लग रहा है कि आपका पेट गुड़गुड़ कर रहा है। नहीं नहीं तो।
गौरी भी वापस आ जाती है।
गौरी, मुझे भी शौचालय जाना है। ये तुम बार बार शौचालय क्यों जा रहे हो? मैं तो मजाक कर रहा था, मुझे तो शौचालय नहीं जाना।
फिर कौवे से तो रहा नहीं जाता, वो तो जोर से धमाका करता है और बैठा बैठा पोटी कर देता है।
कालू जी ये क्या खा लिया हमने? मैं तो कहती हूँ हम जाकर शौचालय के अंदर ही सो जाते हैं। मैं भी बहुत जोर से रोके बैठी हूँ। सच बता दो तो मैं ठीक कर सकता हूँ तुम्हें, मेरे पास इसकी दवा है। कबूतर तुम्हारा आम चुराया था, परंतु जो सजा हमें मिल रही है वही बहुत है। अब हमें मारना ना, हमें दवा दे दो।
ऐसा कहते हुए गोरी भी धमाका कर देती है और सब पक्षी जोर जोर से हंसने लग जाते हैं और सब मिलकर कहते हैं, चोर पकड़े गए,
चोर पकड़े गए, चोर पकड़े गए, चोर पकड़े गए।
चोर पकड़े गए।
दूर किसी जंगल में सब पक्षी अपनी अपनी जिंदगी में व्यस्त थे। बरसात का मौसम आने ही वाला था, लेकिन दाना और पानी पक्षियों को मिल रहा था, इसलिए कोई पक्षी भी इस मौसम पर ध्यान न देता। उसी जंगल में एक रानो चिड़िया भी रहती थी। न जाने क्यों वो इस बात से बहुत परेशान थी कि कहीं जंगल में दाना और पानी खत्म न हो जाए। वो यही सोचते हुए तोते के पास जाती है। तोते भैया, आपको पता है जंगल में बरसात का मौसम आने ही वाला है, क्यों ना हम पास वाले जंगल से दाना लाकर जमा कर लें। मैं कल गई थी पहाड़ों की तरफ, वहाँ जो नदी थी वो भी सूखी हुई है, लेकिन इस नदी में ढेर सारा अनाज उगा हुआ है। अगर आप मेरी बात मानो तो हम वो सारा अपने अपने घोंसलों में जमा कर लेते हैं और फिर जब बरसात शुरू होगी तो हमें दाने की कोई चिंता ना होगी।
चिड़िया, अब मौसम बदल गए हैं, अब कहाँ बरसात ज्यादा समय रहती है। एक दो दिन बरसात आ भी गई तो गुजारा कर लेंगे। वो नदी बहुत दूर है, हमसे तो जाया नहीं जाता इतनी दूर।
जैसे आपकी मर्जी, मुझे तो डर लग रहा है बरसात के मौसम से, इसलिए आई थी आपके पास। और फिर चिड़िया वहाँ से चली जाती है और चिड़िया सीधी कालू कौवे के पास जाती है। कालू भैया, मैं बहुत परेशान हूँ।
क्या हुआ चिड़िया, तुम तो हर समय परेशान ही रहती हो।
कालू भैया, बरसात आने वाली है, हमारे पास थोड़ा भी दाना नहीं है जो हम बारिशों में खा सकें। पहाड़ों वाली नदी में बहुत सारा अनाज उगा हुआ है, अगर बारिश आ गई तो फिर तो नदी में पानी आ जाएगा और वो सारा अनाज खराब हो जाएगा। आप मेरे साथ चलो, हम वो ले आते हैं, बरसात में काम आएगा।
बहुत दूर की सोचती हो तुम भी चिड़िया रानी, वो तो बहुत दूर है नदी, हम तो नहीं इतना दूर जा सकते। अगर तुम्हें जरूरत है तो ले आओ, तुम अपनी चिंता किया करो, क्यों हमें नए नए भाषण देने आ जाती हो।
और चिड़िया शर्मिंदा होकर वहां से चली जाती है। रानो चिड़िया वापस अपने घर ही आ जाती है। मेरी तो कोई बात सुनता ही नहीं, पता नहीं क्यों इन पक्षियों को कोई चिंता नहीं है। क्या खाएंगे सब अगर बरसात ज्यादा दिन के लिए आ गई तो।
मम्मा, अगर मैं चलूँ आपके साथ, हम दोनों वो अनाज लाकर अपने घर में जमा कर लेते हैं। मम्मा, मैं काम कराऊंगा आपके साथ, मैं अनाज इकट्ठा करूंगा और आप उसे उठा उठा कर घर ले आना।
मेरा बेटा कितना सियाना है। बेटा, हम कल सुबह सवेरे ही निकल जाएंगे। और फिर ऐसे ही वो सो जाते हैं। दूसरे रोज रानो चिड़िया और उसका बेटा सुबह सवेरे ही निकल जाते हैं।
मम्मा, यहाँ तो बहुत सारा अनाज है।
हाँ बेटा, नदी सूखी हुई है ना, अगर बारिश आ गई तो ये नदी पानी से भर जाएगी और ये सारा अनाज पानी में खराब हो जाएगा। और फिर वो इस अनाज को इकट्ठा करते हैं।
मम्मा, आप ये घर छोड़ आओ और मैं आपके वापस आने तक और इकट्ठा करता हूँ।
हाँ बेटा, मैं जाती हूँ। और फिर चिड़िया अपनी चोंच में अनाज की गठरी लिए वापस जाती है और उसका बेटा और अनाज इकट्ठा करने लग जाता है।
चिड़िया हो गई पागल, चिड़िया हो गई पागल। बरसात अभी आई नहीं और तैयारी ऐसे कर रही है जैसे शाम को ही बरसात शुरू हो जाएगी।
चिड़िया कौवे की बात सुनी अनसुनी करते हुए आगे गुजर जाती है। घोंसले में अनाज रखकर जब चिड़िया वापस आती है तो कौवा वहीं बैठा हुआ था। कौवे भैया आ जाओ, अगर जाना है तो, बहुत सारा अनाज है वहाँ, अगर बारिश आ गई तो तुम भूख से मरोगे और वो सारा अनाज पानी में खराब हो जाएगा।
जाओ जाओ, तुम ही करो पहाड़ों की सैर, मुझको कोई जरूरत नहीं है।
और चिड़िया फिर से उड़ जाती।
मम्मा देखो, मैंने सारा अनाज एक जगह इकट्ठा कर लिया है, अब मैं भी आपके साथ उठा कर ले जाता हूँ।
और फिर ऐसे वो माँ बेटा वो सारे का सारा अनाज लेकर अपने घर आ जाते हैं। और फिर ऐसे ही दिन और रात गुजरते गए। फिर एक दिन सुबह सवेरे ही आसमान पर काली घटाएं छा गईं और ऐसे लगने लगा जैसे दिन में ही रात हो गई हो। और फिर जोर की बारिश शुरू हो गई।
मम्मा, बारिश कितनी अच्छी लग रही है।
हाँ मेरी जान, अब मुझे कोई चिंता नहीं है इस बरसात की, और ये बारिश भी फिर ही अच्छी लगती है अगर घर में कुछ खाने को हो तो। और वो दोनों माँ बेटा एक दूसरे से बातें करते हुए बारिश का मजा लेने लगे। ऐसे ही शाम हो गई, लेकिन बारिश कम होने की बजाय और भी तेज थी। कालू, सबसे ज्यादा निकम्मे तुम हो जंगल में। अभी बारिश आज ही शुरू हुई है और हमारे पास एक दिन का भोजन भी नहीं है।
चुप करके बैठ जाओ, तुम्हारा पेट है या कुआं? अभी सुबह खाए तो थे मकई के दाने, बारिश रुकेगी तो ला दूंगा तुम्हें कुछ ना कुछ खाने को। ऐसे मौसम में तो किसी का चोरी भी नहीं कर सकता, सब पक्षी अपने अपने घरों में बैठे हैं।
और फिर सारी रात बारिश होने की वजह से हर तरफ पानी ही पानी जमा हो गया था। बहुत भूख लगी हुई है, अगर रानो चिड़िया की बात मानी होती तो आज मैं भी बरसात के मजे लेता। कल से कुछ नहीं खाया, ऐसे भूख से मरने से बेहतर है मैं बारिश में ही कहीं से दाना ढूंढ लाता हूँ। और तोता कौवे के पास जाता है।
आओ भी तोते, क्या कुछ खाने को देने आए हो?
नहीं कौवे, मैं तो भूख से मर रहा था, दाना ढूँढने निकला था, हर तरफ पानी ही पानी है और मैं तुम्हारी तरफ आ गया। जाओ कालू, तुम भी तोते के साथ ही चले जाओ और लाओ कुछ, मैं तो मर रही हूँ भूख से।
यार तोते, वो जो रानो चिड़िया बता रही थी पहाड़ों की तरफ सूखी नदी में ढेर सारा अनाज है, हम क्यों ना वहां जाएं, कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगा।
बात तो तुम्हारी ठीक है, ज्यादा नहीं तो थोड़ा ही सही, कुछ ना कुछ तो मिलेगा। और वो दोनों तेज बारिश में नदी की तरफ चले जाते हैं।
ये क्या तोते, यहाँ तो पानी ही पानी है, नदी तो पानी से पूरी तरह भर चुकी है।
अगर रानो चिड़िया की बात मानी होती तो आज ऐसी बारिश में अपनी जान को खतरे में ना डालते। चलो अब वापस, यहाँ तो एक दाना भी नहीं है। और वो दोनों नाराज होकर वापस आ जाते हैं। अब कालू मरने से तो बेहतर ही है हम एक दफा रानो चिड़िया के पास जाते हैं, वो जरूर हमें खाने को कुछ ना कुछ दे देगी।
ना भी तोते, मर जाऊंगा लेकिन रानो चिड़िया से भीख नहीं मांगूंगा।
और फिर तोता अकेले ही चिड़िया की तरफ चला जाता है। चिड़िया बहन, बहुत शर्मिंदा हूँ, मेरी मदद करो, बहुत भूखा हूँ। आप अंदर आ जाएं तोते भैया। और तोता चिड़िया के घर में चला जाता है। तोते भैया, वहाँ इस नदी में इतना ज्यादा अनाज था, हम पूरा साल भी बैठकर खाते तो फिर भी वो खत्म ना होता, लेकिन अब तो पानी भर गया होगा उस नदी में। हाँ चिड़िया, मैं और कालू गए थे वहाँ, लेकिन वहाँ तो पानी ही पानी है। आपने ऐसी बारिश में वहाँ जाकर बड़ी गलती की, सब पक्षी मुझसे दाना लेकर जा रहे हैं, आप भी ले जाते, मैंने कौन सा मना किया है आपको। बस शर्म का मारा नहीं आया था। ये लो तोते भैया, अगर खत्म हो जाए तो और ले जाना, ये बरसात तो ऐसा लग रहा है कि दिन चलेगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और फिर तोता चला जाता है। उधर गोरी भूख की वजह से मर रही थी। कालू, मैं सच कह रही हूँ, ऐसा लग रहा है मेरा शरीर हरकत नहीं कर रहा, कुछ करो। कालू अब अपने अहंकार से हार मान चुका था और वो सीधा रानो चिड़िया की तरफ जाता है।
रानो चिड़िया, गोरी ने भेजा है मुझे, वो मर रही है, कह रही है मेरी रानो चिड़िया से कुछ दाने ला दो खाने को, वो सच में मर जाएगी भूख से।
कौवे भैया, आप दाने ले जाओ, लेकिन मेरी बात याद रखना, हमें कभी भी अच्छे समय में आने वाले बुरे समय को नहीं भूलना चाहिए।
हाँ चिड़िया, मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैंने मजाक उड़ाया था तुम्हारा।
और फिर कालू कौवा चिड़िया से ढेर सारे दाने लेकर चला जाता है। लेकिन रानो चिड़िया ये बात भी अच्छे से जानती थी कि कालू कभी नहीं सुधरेगा। और फिर रानो चिड़िया सब पक्षियों की मदद करती रहती है।